Hey guys, welcome back to my another video. और दोस्तों आज फिर से एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में, जो कि Moti Lal Nehru college university of Delhi से latest updates, MNC university of Delhi. और दोस्तों ये लेटेस्ट अपडेट्स है वो 13 दिसंबर 2021 को पब्लिश हुआ है। और यहाँ पर कंप्लीट डिटेल में हम बात करने वाले हैं कैसे आपको अप्लाई करना है, कैसे आप पूरा इस वैकेंसी के बारे में डिटेल जो भी इंफॉर्मेशन है वो एक्वायर्ड कर पाओगे, वो सारी चीज़ें हम यहाँ देखने वाले हैं दोस्तों। तो आप वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स तक शेयर ज़रूर कर दें ताकि उनको भी लेटेस्ट अपडेट्स मिल सके सबसे पहले और सबसे सटीक। दोस्तों मैं dk sonwal, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है janhvi nursing point jaipur में। और दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और जो बेल आइकन दिख रहा है उसको ऑल पर प्रेस कर लें ताकि आपसे कोई भी लेटेस्ट अपडेट्स है वो मिस ना हो। जी हाँ दोस्तों, चलिए चलते हैं। और दोस्तों पीडीएफ पाने के लिए जो भी जितने भी वीडियो बनते हैं उनकी पीडीएफ यदि आप चाहते हो कि आपको मिले तो आप हमारा Telegram ग्रुप है वो ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, सो चलिए बिना टाइम गंवाते हुए देख लेते हैं latest updates. Application are invited for one post of nurse on contractual basis. यहाँ पर दोस्तों एक वैकेंसी है, कितनी? एक वैकेंसी है और कॉन्ट्रैक्चुअल है। और यहाँ पर आपका फिक्स एक पे दिया जाएगा आपको सत्ताईस हज़ार पाँच सौ बाईस रुपये। जी हाँ, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के द्वारा अप्रूव्ड रेट है एक कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय के लिए। कैसे? एक कॉन्ट्रैक्चुअल जो एम्प्लॉय है दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर डीयू बोला जाता है। क्या बोला जाता है? डीयू। आप सर्च करोगे तो डीयू के नाम से आ जाएगा, दिल्ली यूनिवर्सिटी। तो उसके जो कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय है उसके लिए फिक्स कर रखा है, अप्रूव्ड कर रखी है एक रेट सत्ताईस हज़ार पाँच सौ बावन रुपये। असेंशियल क्वालिफिकेशन की हम बात कर लेते हैं तो फर्स्ट यहाँ पर आपके असेंशियल क्वालिफिकेशन मैं आपको बता देता हूँ, BSc nursing, okay, BSc nursing या post basic BSc nursing, okay, BSc nursing या post basic BSc nursing. Third यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ जीएनएम कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। कंडीशन बीएससी नर्सिंग और पोस्ट बीएससी बीएससी नर्सिंग के पास आपका सिक्स मंथ का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए भाई। कितना? सिक्स मंथ का। कंडीशन विद जीएनएम आपका two and half year, two and half year का वर्क एक्सपीरियंस होना जरूरी है clinically, then you are eligible for this job. Okay, आप देख सकते हो यहाँ पर बीएससी नर्सिंग और post basic BSc nursing and fifty bedded six month Six month experience fifty bedded hospital after acquiring the qualification and registered nurse and midwife, R N and R M आप रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है दोनों के अंदर। ओके, यहाँ पर टू एंड हाफ ईयर का work experience, minimum fifty bedded hospital. Then next हम बात करेंगे हाउ टू अप्लाई। ओके, अब अप्लाई कैसे करना है, जो कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं वो अप्लाई कैसे करेंगे। तो अप्लाई करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। Candidate are required to apply on email. आपको इस ईमेल आईडी पर W W dot Motilal Nehru six four at the rate Gmail dot com पर आपको अप्लाई करना है। अप्लाई कैसे करना है वो आप एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए, या फिर मैं आपको बता देता हूँ, आई थिंक जो मैं बता रहा हूँ ऐसे आप अप्लाई कर सकते हो। आपको एक रिज्यूम बनवाना है आपका विद बायोडाटा पूरा, जैसे आप फॉर्म भरते हो उस टाइप से, और आप जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो साथ में अटैच कर दें, एक सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी पीडीएफ बना लें सबकी एक, और इस ऑफिशियल मेल पर आप सेंड कर दें टेन डेज के अंदर, मतलब तेरह को लेटेस्ट अपडेट्स आया है ये, तो आप तेईस तक यहाँ अप्लाई कर सकते हो। ओके, बाकी का इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट एम एल ये एम एल के एम आई ए जो भी है, इस पर आप विजिट कर लेना एक बार, या फिर आप कांटेक्ट कर लेना यहाँ पर Motilal Nehru six four at the rate Gmail dot com पर, वहाँ से आपको और इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। So I hope you get it all information and thanks for watching this video guys. फिर मिलेंगे किसी ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you guys.